हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी। स्वागत करती हूँ आप सभी का मैं अपने YouTube channel study with Deepa Saini में। गाइस, आज की क्लास में मैं आपके साथ कुछ इकोनॉमिक्स के क्वेश्चंस डिस्कस करने जा रही हूँ और ये क्वेश्चंस आपके आगे आने वाले एच टेट और अन्य एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट होने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो, जिसमें क्वेश्चन नंबर वन आता है, भारत की राष्ट्रीय आय की गणना किस आधार पर की जाती है? चालू मूल्य के आधार पर, स्थिर मूल्यों के आधार पर, दोनों के आधार पर या इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर होगा गाइस दोनों के आधार पर। तो राष्ट्रीय यानी हमारी जो National Income है उसकी जो गणना की जाती है वो जो आपका जो रेट होता है वो बदल रहा है और एक रेट है जो बिल्कुल स्थिर है, तो दोनों के ही बेसिस पर गणना की जाती है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर टू, वर्तमान में राष्ट्रीय आय समंककों की गणना किस आधार वर्ष पर की जा रही है? तो जो National Income है वर्तमान में, तो उसकी जो गणना है कौन से बेस ईयर पर की जा रही है? तो इसका राइट आंसर रहेगा दो हज़ार चार और पाँच, वर्तमान का बेस ईयर। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर थ्री, भारत में राष्ट्रीय आय की सही सा गणना में आने वाली एक कठिनाई है। कौन सी कठिनाई है जो कि National Income की गणना करते समय आती है? अमौद्रिक क्षेत्र का अस्तित्व, बचत की निम्न दरें, अर्ध बेरोजगारी, मुद्रा स्फीति। तो राइट आंसर रहेगा गाइस अमौद्रिक क्षेत्र का अस्तित्व। ठीक है, तो ये जो मौद्रिक नीति होती है ना, मॉनेटरी पॉलिसी, उसी से रिलेटेड होता है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर फोर, भारत में राष्ट्रीय आय की सही संगणना में कौन कौन सी समस्या सामने नहीं आती? पर्याप्त और सही सांख्यिकीय विधियों की कमी, ये तो आती है, जन सहयोग की प्रचुरता, अमौद्रिक क्षेत्र का विसमानता या निर्यात उत्पादन में कमी। तो अगर हम बात करें कौन सी समस्या हमारे सामने नहीं आती, तो वो ये है निर्यात उत्पादन में कमी। बाकी ये तीनों समस्याएँ हमारे सामने आती है। नेक्स्ट आता है question number five, five is Bharat में राष्ट्रीय आय का आकलन सबसे पहले किसने किया था? Dada Bhai Naoroji, R C V Rao, Veer K R Rao और डी आर गाडगिल। ये क्वेश्चन मैंने आपके साथ पहले भी डिस्कस किया था कि दादा भाई नौरोजी ने भाई भारत में सबसे पहले National Income का आकलन किया था और उस वक्त I think eighteen sixty seven और सिक्सटी एट की बात है, और जब उन्होंने भारत की National Income बीस रुपये प्रति व्यक्ति बताई थी। तो आंसर रहेगा दादा भाई नौरोजी। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन, दादा भाई नौरोजी ने अपने धन का पलायन सिद्धांत किस पुस्तक में वर्णन किया है? Nature of British colonial rule, poverty and British rule in India. तो राइट आंसर रहेगा poverty and British rule in India में दादा भाई नौरोजी ने अपने धन का पलायन सिद्धांत, ये जो थ्योरी है धन का पलायन सिद्धांत, ये, ये इसी poverty and Poverty and un British rule in India book में इसका पूरी तरह से वर्णन किया है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर सेवन, भारत की राष्ट्रीय आय में सर्वाधिक योगदान किसका है? National Income में। तो ये क्वेश्चन रिपीटेड है और मैंने आपको पहले भी इसका, इसके बारे में समझाया था भाई। पहले की बात करें तो प्राथमिक क्षेत्र का था, बट आज की बात करें तो टेरिटरी क्षेत्र यानी तृतीयक क्षेत्र का हमारी सर्विस का सबसे ज़्यादा योगदान है। और जहाँ सर्विस की बात आती है तो केवल बैंकिंग शामिल नहीं होती, यातायात, परिवहन और अन्य जॉब्स में भी जो होती सारी की सारी सभी प्रकार की सेवाएँ, सभी प्रकार की जॉब इसमें आती हैं टेरिटरी एरिया में। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर एट, भारत की राष्ट्रीय आय में सबसे कम किस क्षेत्र का योगदान है? अब किस क्षेत्र का योगदान सबसे कम है गाइस? तो हमारे एग्रीकल्चर का सबसे ज़्यादा, तृतीयक का दूसरे नंबर पर द्वितीयक का, और सबसे कम योगदान है प्राथमिक क्षेत्र का यानी एग्रीकल्चर और, और हमारे वनों से संबंधित उत्पादों से। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर नाइन, भारत की राष्ट्रीय आय की गणना किसके आधार पर की जाती है, किसके द्वारा की जाती है? नीति आयोग, वित्त मंत्रालय, केंद्रीय सांख्यिकीय संगठन। तो राइट आंसर रहेगा हमारा केंद्रीय सांख्यिकीय संगठन, सेंट्रल स्टैटिक ऑर्गेनाइजेशन सीएसओ। ठीक है, सीएसओ। और मैंने आपको पहले ही सीएसओ के बारे में बता रखा है कि कब स्थापना हुई, कैसे क्या हुआ था। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर टेन, किसी देश की आर्थिक वृद्धि की सर्वाधिक उपयुक्त माप है? सकल घरेलू उत्पाद, शुद्ध घरेलू उत्पाद, शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद, प्रति व्यक्ति उत्पाद। अगर किसी देश, देश की आर्थिक वृद्धि की सर्वाधिक उपयुक्त माप की बात करें तो गाइस हमारी जीडीपी है यानी सकल घरेलू उत्पाद है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर इलेवन, राष्ट्रीय आय का परिकलन निम्न में से किस एक को छोड़कर अन्य सभी तरीकों से किया जा सकता है? सभी प्रकार की बचत का योग, सभी प्रकार के निर्गतों का योग, सभी व्यय का योग या सभी प्रकार के आय का योग। ठीक है, तो किस प्रकार किसको छोड़कर किया जा सकता है? तो वही सभी प्रकार की बचत के योग, यानी बचत लोग करते हैं तो अपने पास थोड़ा बहुत पैसा सेविंग में रखते हैं, अलग से घरों में लेडीज़ रखती हैं, तो ये बताओ उसको हम कैसे शामिल करेंगे National Income में? तो इसको छोड़कर बाकी इन तीनों को National Income में शामिल किया जाता है और इनसे किया जाता है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, निम्न में से राष्ट्रीय आय में शामिल नहीं किया जाता। National Income में क्या शामिल नहीं होता? मकान मालिक के कब्जे में मकान मकानों का आरोपित किराया, नए पुल के निर्माण पर सरकारी व्यय, लॉटरी जीतना। तो देखो National Income में लॉटरी जीतना जैसी जो होती है ना, इनको शामिल नहीं किया जाता, क्योंकि इसमें आप क्या है पैसे को जीत रहे हो तो आपने किसी तरीके से किसी उत्पाद को बेचकर या कुछ सेवा करके उस पैसे को कमाया हुआ नहीं होता, वो बाय लक आपने लॉटरी जीती और आपको पैसा मिल जाता है, तो लॉटरी जीतना इसमें शामिल नहीं किया जाता। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, प्रति व्यक्ति आय निकालने के लिए राष्ट्रीय आय को भाग दिया जाता है। तो गाइस पहला ही ऑप्शन रहेगा देश की कुल जनसंख्या से, ठीक है। तो National Income डिवाइडेड बाय देश की कुल जनसंख्या, और उस इस फार्मूले से हमें पता चलती है किसी भी देश की National Income या हमारे देश की National Income. नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 14, भारत की राष्ट्रीय आय के बारे में कौन सा कथन सही है? सेवाओं की अपेक्षा कृषि का प्रतिशत हिस्सा अधिक है, बिल्कुल गलत, कृषि का तो सबसे कम है। कृषि की अपेक्षा उद्योग का प्रतिशत हिस्सा अधिक है, ये भी बिल्कुल गलत। उद्योग की अपेक्षा सेवाओं का प्रतिशत हिस्सा अधिक है, ठीक है। या अब देखो चौथा और देखो, अब ये ठीक तो है कि उद्योग की अपेक्षा जो हमारी सेवाएँ हैं उसका प्रतिशत हिस्सा अधिक है, बट डी वाला देखो, संयुक्त रूप से कृषि और उद्योग की अपेक्षा सेवाओं का प्रतिशत हिस्सा अधिक है, तो राइट आंसर रहेगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। संयुक्त रूप से बात करें कृषि और उद्योग दोनों की अपेक्षा जो हमारा सर्विस यानी टेरिटरी सेक्टर है उसका प्रतिशत हिस्सा अधिक है, तो ऑप्शन डी रहेगा इसका। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 15, अमीरों की तुलना में गरीब बचत करते हैं अपनी आय के अपेक्षाकृत बड़े हिस्से की, अपनी आय के बराबर हिस्से की, अपनी आय के अपेक्षाकृत छोटे हिस्से की, अपनी पूरी आय की। भाई पूरी आय की बचत करेगा, खाएगा क्या? और कभी भी अपना बराबर हम कैसे, मान लो हमारी 10,000 सैलरी है तो 5,000 हम बचत में रख दें और 5,000 से क्या पूरा घर का खर्चा और सब कुछ नहीं हो सकता ना। तो अपनी आय के बड़े हिस्से की तो बात ही नहीं, बड़ा हिस्सा बचत में रख दिया बेचारे गरीब ने, तो वो खाएगा क्या, पहनेगा क्या? तो आंसर रहेगा अपनी आय के अपेक्षाकृत एक छोटा हिस्सा, ठीक है, चौथा पांचवा छठा हिस्सा हम बचत के रूप में रखते हैं। जैसे 10,000 में से हमने 1000 रुपये बचत के रख दिए, इस तरीके से, ठीक है। तो अमीरों की तुलना में हम गरीब की बात करें, गरीब तो ऐसे ही बचत करते हैं, तो रहेगा हमारा option number C is correct. Next आता है क्वेश्चन नंबर 16, भारत के सकल घरेलू उत्पाद में नीचे दिए गए विभिन्न क्षेत्रों के योगदान का कौन सा एक सही हार्शवन कर्म है? आपको बताना है एक बिल्कुल करेक्ट जीडीपी में योगदान का। तो सबसे पहले नंबर पर सेवा आता है, दूसरे नंबर पर उद्योग आता है और तीसरे नंबर पर कृषि आती है। तो हमारा पहला ही ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है, तो पहला ही ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 17, भारत में स्थिर मूल्यों पर सकल घरेलू उत्पाद के यानी जीडीपी ग्रोस, इसके जीडीपी की फुल फॉर्म क्या होगी? Gross domestic product, gross domestic product. इसके प्राकलन के लिए वर्तमान आधार वर्ष, जीडीपी के प्राकलन के लिए जो बेस ईयर होगा ना गाइस, वो है आपका 2011 और 12, ध्यान रखना 2011 और 12। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 18, निम्न में से कौन सा क्षेत्र भारत के सकल घरेलू उत्पाद को सर्वाधिक योगदान देता है? प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक। देखो रिपीटेड क्वेश्चन और आंसर वही रहेगा हमारा, तृतीयक क्षेत्र, ठीक है, टेरिटरी एरिया। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 19, यहाँ पर आपको जीडीपी के बारे में दो स्टेटमेंट गिवन है और इन स्टेटमेंट्स में आपको विचार करना और बताना कौन सी करेक्ट है। पहली स्टेटमेंट है कि जीडीपी क्या है, यह एक वर्ष में एक देश की सीमाओं के अंदर बनी सभी वस्तुएँ और दी गई सेवाओं का बाजार मूल्य। बिल्कुल करेक्ट है गाइस, ठीक है, कि एक वर्ष में एक देश की जो बाउंड्री से उसके अंदर जो भी वस्तुएँ बनी और जो भी वस्तुएँ बाजार में गई तो उन सबका मूल्य है जीडीपी। ठीक है, दूसरा कथन देखते हैं, ये एक अनुबद्ध समय अवधि में देश के अंदर उत्पादित समस्त अन्य वस्तुएँ और सेवाओं के कुल व्यय के बराबर है। ये कथन गलत है, तो केवल एक ही रहेगा हमारा राइट आंसर। जीडीपी क्या होती है? एक वर्ष के अंदर एक देश की सीमाओं के अंदर जितनी भी वस्तुएँ या सेवाएँ उत्पादित हुई उन सब का बाजार मूल्य है जीडीपी। ओके, समझ गए। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, मूल्य ह्रास किसके बराबर होता है? तो गाइस मूल्य ह्रास किसके बराबर होता है? जब आपकी जीडीपी में से एनएनपी माइनस किया जाता है। तो जीडीपी यानी सकल राष्ट्रीय उत्पाद, जीएनपी सॉरी जीएनपी में से एनएनपी माइनस किया जाता है तब हमारा मूल्य ह्रास निकल के आता है। ठीक है, तो जीएनपी में से एनएनपी, जीएनपी माइनस एनएनपी, then हमें प्राप्त होता है मूल्य ह्रास। तो निबल राष्ट्रीय उत्पाद ये एनएनपी यानी नेट आपका नेशनल प्रोडक्ट और जीएनपी यानी ग्रोस नेशनल प्रोडक्ट, ये रहेगी दोनों की फुल फॉर्म। तो इनमें से जब माइनस कर दिया जाता है तब हमें मूल्य ह्रास प्राप्त होता है। तो गाइस कैसे लग रहे हैं आपको क्वेश्चंस? आज ये जितने भी क्वेश्चंस हैं ना सारे के सारे आपके National Income से रिलेटेड हैं। अगर आप इस टॉपिक को, इन क्वेश्चंस को करके जाते हो कि National Income से आपका एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। ठीक है, इंपॉर्टेंट वीडियो है, मैक्सिमम लाइक करना, शेयर करना अगर वीडियो अच्छी लगे तो, ज़बरदस्ती नहीं है बट अच्छी लगे तो प्लीज़ कर दिया करो लाइक शेयर। और न्यू हो चैनल पर तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन जरूर प्रेस करना, तभी न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल पाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, राष्ट्रीय आय के मापन की विधि नहीं है। मूल्यवर्धित विधि, आय विधि, निवेश विधि, व्यय विधि। तो राष्ट्रीय आय को मापने की विधि कौन सी नहीं है? तो देखो आय विधि और व्यय विधि, ठीक है, इन सबको शामिल किया जाता है और मूल्यवर्धित विधि को भी। भाई किसी चीज़ का मूल्य बढ़ेगा तो वो कहीं ना कहीं हमारे National Income को प्रभावित करेगा, बट निवेश विधि को यानी हमने किसी चीज़ में अपना पैसा निवेश किया तो उसको इसमें शामिल नहीं किया जाता। ठीक है, राष्ट्रीय आय के मापन के लिए तो रहेगा हमारा option number C is correct. Next आता है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, कौन सी पद्धति राष्ट्रीय आय आकलन की पद्धति नहीं है? ठीक है, तो राष्ट्रीय आय को मापने की पद्धति नहीं है, सिंपल सुन लो। व्यय विधि, व्यय विधि को तो शामिल किया जाता है, व्यय यानी हमने खर्चा कर दिया। आय विधि को भी शामिल किया जाता है, हमारी इतनी इनकम हुई। उत्पाद विधि, उत्पाद पद्धति यानी किसी वस्तु का उत्पादन, उसको भी शामिल किया जाता है, बट मैट्रिक्स पद्धति इसको National Income के मापने में या आकलन करते समय शामिल नहीं किया जाता। तो option number C is correct.
नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, राष्ट्रीय आय निकालने के लिए एनएनपी में से किसे घटाया जाता है? अप्रत्यक्ष कर, पूंजी उपभोग छूट, इमदाद और ब्याज। तो गाइस National Income निकालने के लिए एनएनपी यानी नेट नेशनल प्रोडक्ट, इसमें से आपके अप्रत्यक्ष जो कर होते हैं ना, यानी ऐसे कर जो आपको पता भी नहीं होता और आपसे ले लिए जाते हैं। जैसे आप मॉल में मूवी देखने जाते हो तब उसमें टैक्स कटता है, तो आपको पता भी नहीं होता और टिकट के साथ आपसे टैक्स भी लिया जाता है। तो इस प्रकार के होते हैं अप्रत्यक्ष कर, ठीक है। तो जब एनएनपी में से अप्रत्यक्ष कर को घटाया जाता है National Income निकालने के लिए। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, जीएनपी से एनएनपी निकालने के लिए निम्न में से किसको घटाया जाता है? हार्श, ब्याज, कर, इमदाद, ठीक है। तो देखो जीएनपी में से, जीएनपी यानी ग्रोस, यानी आपका ग्रोस नेशनल प्रोडक्ट में से हमें नेट नेशनल प्रोडक्ट प्राप्त करना है, तो हम किसको घटाएँगे? हार्श को। अभी क्वेश्चन आया था ना पीछे कि भाई बताओ, हाँ, हमें जीएनपी में से एनएनपी अगर हम घटाते हैं तो हमें क्या प्राप्त होगा? तो भाई हार्श ही तो प्राप्त होता है, मूल्य का हार्श, ठीक है, यानी मूल्य में कितनी गिरावट आई वही चीज़ तो प्राप्त होती है। तो जीएनपी से एनएनपी निकालने के लिए क्या घटाया जाता है? मूल्य में गिरावट या मूल्य में हार्श को घटाया जाता है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन, सकल राष्ट्रीय उत्पाद मा-, माइनस मूल्य ह्रास। तो भाई देखो सकल राष्ट्रीय उत्पाद यानी जीएनपी माइनस मूल्य ह्रास, वही क्वेश्चन है, बस थोड़ा सा बदल के दे दिया है। इस तरीके से एग्जामिनर भी करता है। तो हमें क्या प्राप्त होगा? तो गाइस हमें क्या प्राप्त होगा जब इसमें से मूल्य ह्रास घट जाएँगे तो एनएनपी प्राप्त नहीं होगा, मैंने अभी अभी ऊपर बताया आपको। तो एनएनपी का क्या होता है? एनएनपी नेट नेशनल प्रोडक्ट यानी निबल राष्ट्रीय उत्पाद। तो option B is correct. Next आता है क्वेश्चन, किसी देश का निबल राष्ट्रीय उत्पाद यानी एनएनपी होती है। ये वही क्वेश्चन है, देखो अब कैसे दिया है। सकल घरेलू उत्पाद में मूल्य ह्रास भत्ते बढ़ाकर, या सकल घरेलू उत्पाद में विदेशों से निबल आय जोड़कर, सकल घरेलू उत्पाद में विदेशों से निबल आय घटाकर। तो सकल घरेलू उत्पाद में मूल्य ह्रास भत्ते घटाकर। तो भाई जीएनपी सकल घरेलू उत्पाद यानी जीएनपी में से जब हम मूल्य का ह्रास घटाएँगे तभी तो हमें एनएनपी प्राप्त होगी। तो option D is correct. Next आता है क्वेश्चन, आर्थिक विकास का सर्वोत्तम सूचांक, ठीक है, 27 क्वेश्चन है ये। आर्थिक विकास का सर्वोत्तम सूचांक उपलब्ध कराया जाता है वर्ष प्रति वर्ष प्रति व्यक्ति वास्तविक आय में वृद्धि द्वारा, वर्तमान कीमतों पर राष्ट्रीय आय में वृद्धि द्वारा, बचत अनुपात में वृद्धि द्वारा, भुगतान संतुलन की स्थिति में सुधार द्वारा। तो सबसे अगर सर्वोत्तम सूचांक की बात करें ना हमारे इकोनॉमिक डेवलपमेंट की, तो पर, वर्ष प्रति यानी प्रति वर्ष प्रति व्यक्ति वास्तविक आय में अगर वृद्धि हो जाए ना, ठीक है, हर साल लोगों की जो इनकम है उसमें अगर वृद्धि होगी, लोग ज़्यादा कमाएंगे, तो अपने आप हमारा डेवलपमेंट, इकोनॉमिक डेवलपमेंट बिल्कुल सर्वोत्तम सूचांक पर प्राप्त होगा। तो option A is correct. Next आता है क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय समुद्र पानी में भारतीय मछुआरों द्वारा पकड़ी गई जो मछलियां हैं निम्न में से किसकी जीडीपी का हिस्सा है? ठीक है, आपको बताना है भाई, जो भारतीय मछुआरे हैं वो समुद्र में गए, इंटरनेशनल समुद्र पानी में गए, ठीक है, जिसमें कुछ पार्ट अन्य कंट्री का भी है पानी का, कुछ हमारा भी है। आप सभी जानते हो कई एरियाज आते हैं समुद्र में भारत से आगे, जैसे बारह मील मैंने आपको बताया हुआ भी है ये। तो श्रीलंका, भारत और श्रीलंका, भारत और भारत और इंडोनेशिया। तो गाइस एक बार ध्यान देना, देखो अब ये कौन जा रहे हैं, भारतीय मछुआरे, और मछली पकड़कर कहाँ लाएंगे, इंडिया में लाएंगे, और फिर उसको इंडिया में ही बेचेंगे, कहीं बाहर तो नहीं बेचने जा रहे ना। तो इस प्रकार वो किसकी जीडीपी का हिस्सा बनेंगे, इंडिया की। ठीक है, तो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, नेक्स्ट आता है क्वेश्चन, आय विधि से राष्ट्रीय आय का आकलन करते समय निम्न में से किसको शामिल नहीं किया जाता है? किराया, मिश्रित आय, पेंशन, अवितरित आय। तो देखो जब आय विधि से यानी हमारी जो इनकम हो रही है उससे हम National Income का पता लगा रहे हैं, तो हम अवितरित आय को शामिल नहीं करेंगे। किराया आएगा, भाई देखो आपके घर में किराया आ रहा है तो कहीं ना कहीं वो आपकी इनकम को बढ़ा रहा है ना, महीने में बीस हज़ार आप किराया ले रहे हो तो वो आपके घर में ही तो आ रहा है। मिश्रित आय एक दो की मिलके, पेंशन वो भी आपके घर में आ रही है, बट अवितरित आय, अवितरित यानी आपकी आय को बिखेर गई, ठीक है, तो इसको शामिल नहीं किया जाता। राष्ट्रीय आय अनुमान की गणना करते समय, राष्ट्रीय आय अनुमान की गणना करते समय निम्न में से किसको ध्यान में रखना अपेक्षित होता है? आप National Income का अनुमान लगा रहे हो तो किसको ध्यान में रखना अपेक्षित होता है? भाई निर्यात मूल्य को जोड़ना और आयात को घटा देना, निर्यात और आयात दोनों के मूल्यों को जोड़ना, निर्यात मूल्य को घटा देना और आयात मूल्य को जोड़ देना, या निर्यात और आयात दोनों के मूल्य को घटा देना। तो गाइस निर्यात मूल्य को घटाया जाना और आयात मूल्य को जोड़ देना, इसको शामिल अनुमान करते समय इसको ध्यान में रखना अपेक्षित होता है। तो option C is correct. Next आता है क्वेश्चन, सकल घरेलू उत्पाद किसका मुद्रा मूल्य है? वस्तुओं और सेवाओं के स्टॉक का, एक वर्ष में उत्पादित सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं का। तो सिंपल है, वही क्वेश्चन हो जाएगा। एक वर्ष में उत्पादित जितनी भी हमारी अंतिम वस्तुएं हैं, जो सेवाएं हैं, उन्हीं को कहते हैं सकल घरेलू उत्पाद यानी जीडीपी। ठीक है, नेक्स्ट आता है क्वेश्चन, क्वेश्चन किसी राष्ट्र की राष्ट्रीय आय होती है सरकार का वार्षिक राजस्व, उत्पादन कार्यों का योगफल, सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यमों का अधिशेष, निर्यात में से आयात घटाकर। तो National Income होती है, देखो ध्यान से देखना, सरकार का वार्षिक राजस्व, निर्यात में से आयात घटाकर, उत्पादन कार्यों का योगफल या सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यमों का अधिशेष। तो गाइस वार्षिक राजस्व का कोई लेना देना नहीं होता।
उत्पादन कार्य, यानी हमने जो भी जॉब की, सेवाएं की, उनसे हमने जो पैसा कमाया, कोई वस्तु का उत्पादन किया, उससे हमारी जो इनकम हुई, तो ऑप्शन बी इज करेक्ट. ठीक है, सभी प्रकार की जो उत्पादन है, उत्पादन संबंधित जो भी कार्य हैं जिनसे हमें इनकम प्राप्त हुई, उन सब का योगफल कहलाता है किसी भी राष्ट्र की राष्ट्रीय आय। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, व्यय विधि के माध्यम से जीएनपी की गणना में क्या शामिल नहीं किया जाता? सकल घरेलू निजी निवेश, निबल विदेशी निवेश, मूल्यह्रास व्यय या निजी उपभोग व्यय। व्यय विधि के माध्यम से बताना है जीएनपी में क्या शामिल नहीं करोगे आप। ठीक है, जीएनपी निजी उपभोग व्यय, मूल्यह्रास व्यय, निबल विदेशी और सकल घरेलू निजी निवेश। तो गाइस निजी उपभोग व्यय को इसमें शामिल नहीं किया जाता। ठीक है, तो निजी उपभोग व्यय option D is correct. Next question आता है, निम्न में से किस क्षेत्र से भारत में जीडीपी का सबसे बड़ा भाग प्राप्त होता है? कृषि और संबंधित से, रक्षा और लोक प्रशासन से, वही दोबारा रिपीटेड क्वेश्चन, आंसर रहेगा सेवा क्षेत्र से। ठीक है, आंसर इज सेवा क्षेत्र से यानी टेरिटरिक एरिया से। तो गाइस ये थे आपके क्वेश्चंस और नियर अबाउट मैंने आप आज की क्लास में आपको थर्टी फाइव या थर्टी एट के लगभग क्वेश्चन कराए हैं जो कि इकोनॉमिक्स के हैं। तो आप ध्यान से कर लेना सारे क्वेश्चन को। टॉपिक है National Income, National Income से आपके सारे क्वेश्चंस यहाँ पर कवर हो रहे हैं। ठीक है, अगर क्वेश्चन अच्छे लगे तो लाइक शेयर कर देना। तो फिर मिलेंगे, तब तक के लिए have a nice day, okay bye bye.